Hello everybody, welcome to my channel, it's me tarot 313। कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखने वाले हैं जो भी पर्सन आपके माइंड में है उनके करंट फीलिंग्स एंड emotions क्या हैं आप लोगों को लेकर। सो गाइस, रीडिंग जो है वो कलेक्टिव है, जनरल है, for all signs, for all genders. जो भी पर्सन आपके माइंड में है, आपका उनके साथ किसी भी तरह का कनेक्शन है, सबके लिए रीडिंग ओपन है। आपने करना यह है कि वीडियो को लाइक मस्ट करना है और जिस पर्सन के लिए आप रीडिंग को देख रहे हैं थ्री टाइम्स आपने उनका नेम रिपीट करना है एंड अपनी एनर्जीज़ को उनके साथ अलाइन करना है ताकि रीडिंग्स की जो एनर्जीज़ हैं वो आपसे एक्सचेंज हो सकें। सो, अगर आप चैनल पे न्यू हैं so don't forget to subscribe, like and share and press all the notification bell. Personal bookings के लिए आप लोग मेरे ईमेल या Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स मेंशन है, please check it out and follow me on my Instagram too. So let's start the reading. देखते हैं जो भी पर्सन आपके माइंड में है उनके करंट फीलिंग्स एंड emotions क्या हैं आप लोगों को लेकर। Persononyourmind, okay. So first we have is it's a realization, number three. Number three could be important guys. Three life path number, date of birth आपका या इनका हो सकता है। इस टाइम ऐसा लग रहा है कि पर्सन को किसी चीज़ की रियलाइजेशन हो रही है। यस, yes. अगर इन्होंने आपको छोड़ दिया यहाँ पे, लाइक आपका कांटेक्ट नहीं हो रहा या फिर किसी तरह से लॉन्ग डिस्टेंस है, तो ये इंसान को आपकी कमी महसूस हो रही है। और अगर इन्होंने कुछ गलत किया है आपके साथ तो ये इस टाइम रियलाइज़ कर रहे हैं कि इन्होंने डेफिनेटली कनेक्शन में काफ़ी कुछ चीज़ों को ख़राब कर दिया है और सारी गलती इन्हीं की है। आई थिंक इस पर्सन को महसूस हो रहा है और ये अपनी इस गलती जो है उसको सुधारना चाहता है ये person. And we have blossoming thirty three, triple three number आपके लिए इंपॉर्टेंट है। It's a double three and this one is also three. Triple three important है कुछ लोगों के लिए। नंबर सिक्स इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज थर्टी सिक्स आपकी या इनकी एज भी हो सकती है। कुछ लोगों की साइड से मुझे ये एनर्जी भी दिख रही है। सो, ये इंसान रियलाइज़ करें कि दोबारा से इस कनेक्शन को आगे ग्रो करें और आगे लेकर जाएं, क्योंकि इंसान को आपकी कमी महसूस हो रही है। इनको पता चल रहा है कि इन्होंने डेफिनेटली बहुत सारी गलतियां की हैं या जो कुछ भी आपकी इस टाइम करंटली रिलेशनशिप में ख़राब कुछ चल रहा है तो इस इंसान की साइड से ये सब कुछ हो रहा है। ये एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। And we have protection. Right now ये इंसान जो है इस टाइम फील कर रहे हैं कि इनको इनके हाथ में था, अगर ये चाहते तो हर चीज़ को डेफिनेटली सेव कर सकते थे, हर चीज़ को प्रोटेक्ट कर सकते थे, इस रिलेशनशिप को, इस कनेक्शन को आपका जो है इसको बचा सकते थे। राइट नाउ ये इंसान को जो है ना फीलिंग आ रही है। तो ये चाहते हैं कि इस टाइम जो इनकी तरफ से एफर्ट पहले नहीं हो पाई तो राइट नाउ ये इंसान इस कनेक्शन पे उस एफर्ट को डालना चाहते हैं और इस कनेक्शन को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। और डेफिनेटली इनको लग रहा है कि इनकी सपोर्ट के बिना कनेक्शन जो है वो नहीं आगे चल पाएगा। तो ये इंसान अगर स्पेशली अगर ये पर्सन मेल है और इन्होंने पहले आपके कनेक्शन में डेफिनेटली अपनी तरफ से कोई एफर्ट नहीं की आपको प्रोटेक्ट करने की या फिर सेव करने की या इस कनेक्शन में कुछ ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाने की, तो इस टाइम ये इंसान फील कर रहे हैं कि इनकी गलती है और इनको अपनी गलती को सुधारना चाहिए कि लाइक आप दोबारा से ये इंसान आपके इस कनेक्शन में एफर्ट करना चाहते हैं और आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं।
They really wanna save this relationship और connection. 24 age, date of birth आपका ये इनका हो सकता है। अगेन यहाँ पे 6 की energy and this one is also 6, double six काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, master number, otherwise 6 life path number, date of birth आपका या इनका। एंड, uh, मुझे नंबर 6 से ये भी एनर्जी दिख रही है कि कुछ लोगों के ये जो पर्सन है उनको आपके साथ डेफिनेटली एक पास्ट लाइफ का कनेक्शन महसूस हो रहा है। उनको लगता है कि आपका ये जो कनेक्शन है वो काफ़ी लाइक, uh, ओल्ड है, ठीक है, और ऐसा स्ट्रोंगली ये इंसान आपसे लाइक जुड़े हुए हैं कि ये आपसे दूर नहीं जा पा रहे, इसीलिए आपकी कमी इनको बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है with the realization. And this person is feeling like कि ये अकेले रह गए अपनी लाइफ में, इसीलिए ये प्रोटेक्ट करने के लिए आप लोगों को इस कनेक्शन में आना चाहते हैं। पास में हो सकता है आपने बहुत कोशिश की थी इस कनेक्शन को प्रोटेक्ट करने की, अपने इस कनेक्शन को और इस रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करने की, किसी तरह से आप बचा पाओ और कनेक्शन आपका चलता रहे, लेकिन unfortunately definitely one sided connection था और इस पर्सन की एफर्ट ना करने की वजह से काफ़ी चीज़ें जो हैं वो मैसी हो गई और अभी ये इंसान जो है आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं और इस कनेक्शन को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं बाय the way. या इनको ये भी फील हो रहा है कि शायद आप लोग जो हो इस टाइम अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड कर चुके हो, लाइक आपने अपने आप को एक ऐसे, अ, एक शेल में बंद कर दिया है कि आप लोगों की तरफ से क्या फीलिंग्स हैं या आपकी लाइफ में क्या कुछ चल रहा है इस पर्सन को बिल्कुल भी कोई आइडिया नहीं है, या आप इनके लिए कैसा फील कर रहे हो, they have no any clue. So we have growth, या आगे कनेक्शन को लेकर जाना चाहता है ये पर्सन, वो चाहते हैं कि आपके साथ इस कनेक्शन में ग्रोथ आए, दैट्स वाई वो इस कनेक्शन को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। यस, वो चाहते हैं कि आप इस कनेक्शन को चांस दो एक। नंबर 5 इंपॉर्टेंट हो सकता है, ये इंसान आपसे बात करना चाहते हैं, कम्युनिकेशन करना चाहते हैं और आपके दरमियान जिस तरह के भी कोई प्रॉब्लम्स चल रहे हैं या फिर किसी तरह से भी कोई डिफ़िकल्टीज़ हैं इस कनेक्शन को आगे लेकर जाने में, ये इंसान आप उस हर डिफ़िकल्टी को जो है डेफिनेटली हैंडल करेंगे और सब चीज़ों को जो है वो सॉर्ट आउट करेंगे। ये एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। And bottom of the deck हमारे पास एनर्जी 31 की है, 31 एज, डेट ऑफ बर्थ आपका या इनका हो सकता है। वी हैव फेथ, इस इंसान को फेथ है कि आप लोगों के साथ डेफिनेटली कनेक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा आगे तक जाएगा। यस, रिलेशनशिप बहुत लाइक सक्सेसफुल रहेगी। इस पर्सन को ये फील आ रही है यहाँ पे, ये जो भी पर्सन आपके माइंड में है, एंड ऑल्सो दे फील कि आप लोगों को इस पर्सन पे ट्रस्ट है कि ये इंसान खुद एफर्ट करेगा। अगर इनको आपकी ज़रूरत होगी या इस कनेक्शन की इतनी इंपॉर्टेंस होगी इनकी नज़र में, तो ये आपकी तरफ एफर्ट पुट करेंगे और मुझे लग रहा है ये इंसान पुट करना भी चाहते हैं एफर्ट। सो इस तरह एक प्रेगनेंसी की लाइक आप देख लो, अ, पिक्चर है, तो ये आगे आपके साथ डेफिनेटली अबंडेंस चाहते हैं इस रिलेशनशिप में, वो ग्रोथ चाहते हैं। They really wanna make you, uh, their husband और वाइफ, स्पेशली अगर फीमेल हो तो ये इंसान आपसे शादी करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि आगे आपकी ग्रोथ हो इस रिलेशनशिप की और आपके साथ फैमिली बने।
यस, सो ये ग्रोथ चाहते हैं। नंबर फाइव भी इंपॉर्टेंट दिख रहा है, number four is also important. कुछ लोगों की एज थर्टी फोर हो सकती है, थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स एंड कुछ की फोर्टी प्लस भी यहाँ पे मुझे दिख रही है। Yes, otherwise number four life path number या डेट ऑफ बर्थ हो सकता है। यस, एंड ऑल्सो ऐसा लग रहा है इस इंसान को फेथ है कि कनेक्शन आपका जो है ना ग्रोथ ज़रूर करेगा, चाहे अभी जो है वो सिचुएशन कैसे ही क्यों ना चल रही हो, बट स्टिल they feel के ग्रोथ बनेगी आपकी इस कनेक्शन में। सो ये कार्ड हमारे पास आ चुका है। We have a message for you. I am thinking of you this is very moment. Your love fills me with light. I love you. ये इंसान जो भी है आपके माइंड में गाइस, ये इंसान आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। यस, और इस टाइम करंटली जो मोमेंट है वो फील कर रहे हैं कि आप लोगों का जो लव है उन्होंने इस पर्सन के अंदर जो है एक ऐसी लाइक लाइट लेकर आया है, इतनी पॉजिटिविटी लेकर आया है कि इंसान आपके बारे में ना चाहते हुए भी सोचने पे मजबूर हो चुके हैं और आपको प्यार करना चाहते हैं because they really love you. ये आपको बोलना चाहते हैं कि ये इंसान आपको बहुत ज़्यादा प्यार करता है। यस, क्योंकि आप लोगों ने I think इनके जो है ना हार्ट चक्रा को काफ़ी एक्टिवेट किया है। I think past में इस इंसान का इतना हार्ट चक्रा एक्टिवेट नहीं था जितना आप लोगों ने कर दिया है आफ्टर सेपरेशन या फिर किसी तरह से लीस्ट कॉन्टैक्ट में जाके। लेकिन मोस्टली मुझे यहाँ पे दिख रहा है कॉन्टैक्ट हो नहीं रहा और ये इंसान अकेला खुद को फील कर रहे हैं। और अदरवाइज़ अगर आपकी बात कम भी यहाँ पे हो रही है इस पर्सन से, आप ये पर्सन फील कर रहे हैं कि आपकी बात इनसे कम करने की रीज़न यही है कि ये अपनी तरफ से कुछ एफर्ट नहीं करते, आपको ही हमेशा एफर्ट करनी पड़ती है, आप ही हमेशा इनिशिएट लेते हो, फर्स्ट मैसेज आप ही इस पर्सन को करते हो। तो आपने जब करना छोड़ दिया या बात करनी कम कर दी है तो इनको फील हो रहा है कि ये यही रीज़न हो सकती है, इसीलिए ये एफर्ट करना चाहते हैं। Yes, now let's see, we have twin flame. Definitely कुछ लोग यहाँ पे ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हैं, इसीलिए इस इंसान को ज़्यादा जो है पैशनेट एनर्जीज आप लोगों की तरफ फील हो रही हैं, क्योंकि इनको लग रहा है कि आपने काफ़ी हद तक इनकी अंदर एक इस तरह की बर्न फ्लेम की है कि इंसान जो है ना रोक नहीं पा रहे खुद को। Yes, and next we have look deep within your heart and you will feel my love. My love for you is as deep as the ocean. ये इंसान जो है वो तो महसूस कर रहे हैं कि गाइस आप लोगों ने इस पर्सन के हार्ट चक्रा को एक्टिवेट किया है और इनके दिल में इतना प्यार नहीं था या कभी भी किसी को लेकर इतनी डीप फीलिंग्स नहीं थी जितनी आप लोगों को लेकर इस पर्सन के अंदर डीप फीलिंग्स हो गई हैं। और इस पर्सन के दिल में आप लोगों को लेकर एक emotions का, एक फीलिंग्स का ऐसा डीप समंदर है कि ये इंसान जो है वो आपको बताए बिना अब रह नहीं पा रहा। We have life is a series of constantly shifting cycles. When we resist change, we resist the natural flow of life and create unnecessary stress. Go with the flow, you will be surprised where it leads. ये इंसान इस टाइम जो है ना वो फील कर रहे हैं कि ज़िंदगी जो है ना वो एक सीरीज़ की तरह है, चीज़ें जो हैं वो कॉन्स्टेंटली चलती रहती हैं, कभी हाई हो जाती हैं, कभी लो हो जाती हैं। सो बेटर यही है कि वो जो भी चीज़ें चल रही हैं इस टाइम वो चीज़ों को एक्सेप्ट तो कर रहे हैं, naturally go with the flow चल रहे हैं लाइफ के साथ और किसी भी चीज़ को स्ट्रेसफुल करना नहीं चाहते, लेकिन इस कनेक्शन को बनाने के लिए वो फ्लो के साथ जो इस टाइम सिचुएशन चल रही है उसके अकॉर्डिंगली अपनी एफर्ट पुट करना चाहते हैं ताकि आपके इस कनेक्शन में एट the end उनको एक सरप्राइज़ मिले, क्योंकि वो इस कनेक्शन को बनाना चाहते हैं। And top of the deck में एनर्जी देखूंगी। We have friendship. Nurture the bond of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve. ये आपके साथ फ्रेंडशिप टाइप का कनेक्शन बनाना चाहते हैं क्योंकि इनको लगता है कि फ्रेंडशिप अगर होगी बेटर तो उसके बाद रिलेशनशिप भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन सकती है। फ्रेंडशिप जितनी स्ट्रॉन्ग होगी उतना ही रिलेशनशिप में लव लाइफ जो है वो अच्छे से इम्प्रूव करेगी और उतना ही ज़्यादा आप एक दूसरे को अच्छे से अंडरस्टैंड करोगे। इस टाइम ये इंसान समझ चुके हैं कि सबसे इम्पोर्टेंट किसी भी रिश्ते को बनाने के लिए एक अच्छी फ्रेंडशिप होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो जब फ्रेंडशिप अच्छी होगी तो ऑटोमेटिकली आप दोनों जो हो एक अच्छी तरह से एक दूसरे को समझ पाओगे, एक दूसरे के साथ जो एक बॉन्डिंग है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी एंड then relationship भी चलाने में ज़्यादा एफर्ट नहीं करनी पड़ेगी, वो ईजिली चल जाएगी क्योंकि आप एक दूसरे को अच्छे से अंडरस्टैंड कर रहे होगे। तो I think ये इंसान के और आपके इस कनेक्शन में जब पास्ट में अगर मैं बात करूँ या अगर अभी करंटली बात करूँ तो इस पर्सन की आपके साथ रिलेशनशिप ऐसे ही हमेशा रही है कि एक लाइक एक दूसरे को कंट्रोल करना या एक दूसरे पे रिस्ट्रिक्शंस ही लगाना या फिर एक दूसरे को अंडरस्टैंड ना करना, क्योंकि एक अच्छी फ्रेंडशिप वाली बॉन्डिंग नहीं बनी। तो फ्रेंडशिप वाली बॉन्डिंग बनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी रिलेशन में, चाहे वो आपका किसी भी तरह का कनेक्शन है किसी के साथ भी, चाहे आप किसी के साथ फ्रेंड हो तो फ्रेंडशिप आपकी, आपकी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। जितनी स्ट्रॉन्ग होगी उतना ज़्यादा आप एक अच्छे से एक दूसरे को अंडरस्टैंड कर पाओगे, चीज़ों को समझ पाओगे। तो रिलेशनशिप, प्यार जो भी बनना है वो उसमें ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो that's why आपके साथ एक ऐसा सबसे पहले एक अच्छी फ्रेंडशिप वाली बॉन्डिंग बनाना चाहते हैं, क्योंकि इनको आप फील हो चुका है। क्योंकि मुझे लग रहा है अगर आपकी फ्रेंडशिप पहले थी, उसके बाद आपका रिलेशनशिप भी क्रिएट हुआ है, तो फिर वो जो एक फ्रेंडशिप वाला एलिमेंट था, हर चीज़ को शेयर करना या हर चीज़ के बारे में एक दूसरे के साथ डिस्कशन करना, वो कहीं ना कहीं मिस हो चुका था। तो अब आफ्टर the situation जिस तरह की भी आपकी बन चुकी है इस टाइम, इनको फील हो रहा है कि फ्रेंडशिप तो मिस ही हो गई है, सिर्फ और सिर्फ एक टिपिकल कनेक्शन रह गया बाकी। तो ये फील करें कि रिलेशनशिप में सबसे पहले ज़रूरी है एक अच्छी फ्रेंडशिप होना। सो ये मुझे एनर्जी दिख रही है। So let's see from the tarot. We have four of cups and we have the moon. इस टाइम ये जो भी पर्सन है वो अपने emotions को लेकर काफ़ी ज़्यादा अपसेट हो रहे हैं, क्योंकि इनके emotions इतने डीप हो रहे हैं आप लोगों को लेकर कि ये वो बताना चाहते हैं, और इनको बताने का ऐसा लग रहा है कोई रास्ता नहीं नज़र आ रहा, कोई रास्ता समझ नहीं आ रहा, जिसकी वजह से आपका ये जो पर्सन है वो काफ़ी अपसेट, काफ़ी सैड हो रहे हैं। उनको लग रहा है उनकी लाइफ में उनके emotions को, उनकी फीलिंग्स को अंडरस्टैंड करने वाला कोई नहीं रहा, और कुछ इन्होंने अपनी इनसिक्योरिटीज़ या अपने डाउट्स की वजह से भी मुझे लग रहा है आपको रिजेक्ट किया, या फिर किसी वजह से ये जो भी आपके दरमियान इस टाइम प्रॉब्लम्स चल रही हैं वो इनके अपने फेयर्स हैं, अपने डाउट्स हैं, अपना एक you know lack of trust है आपके ऊपर, इस रिलेशनशिप के ऊपर, emotions को आपके अच्छे से समझ ना पाना, या अपने भी इवन के मुझे लग रहा है इस पर्सन को emotions समझ नहीं आ रहे थे, जिसकी वजह से I think इनको लग रहा है इस टाइम पछतावा दिख रहा है कि इनको इस चीज़ पे काफ़ी ज़्यादा अफसोस हो रहा है कि इन्होंने अच्छे से क्यों नहीं समझा आपको, या अपने emotions को भी इवन के मुझे लग रहा है ये पर्सन समझ नहीं पाया। दिखा कुछ रहे थे, रियल में ही आपके लिए फील कुछ कर रहे थे। काफ़ी हद तक ऐसे दिख रहा है कि इनकी अनकन्फेस फीलिंग्स बहुत सी रही हैं जो ये आपको बता नहीं पाए, अपने फेयर्स, अपनी इनसिक्योरिटीज़, अपने डाउट्स की वजह से। सो राइट now ये बताना चाहते हैं आपको और वो चाहते हैं कि आप इनको मौका दो एक। यस, ये एनर्जी दिख रही है। और अगर इस पर्सन ने आपको कोई धोखा दिया है या फिर आपको किसी तरह से चीटिंग की है, तो इस टाइम इनको उस चीज़ की रियलाइजेशन भी हो रही है। इनको इनका जो एक इंट्यूटिव लेवल है वो बता रहा है कि इस इंसान ने आपके साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया और पछतावा बहुत ज़्यादा हो रहा है इनको। They feel कि इन्होंने एक अच्छा चांस मिस कर दिया एक अच्छे इंसान का, अपनी लाइफ में एंट्री हो गई थी लेकिन मुझे लग रहा है आगे कंटिन्यू नहीं हो पाया, तो उस चीज़ का काफ़ी पछतावा है। मिलने के बाद किसी चीज़ को खो देना वो ज़्यादा अफसोस होता है, तो वही इस पर्सन को हो रहा है। नंबर 18, 9, 4 काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहे हैं। कैंसर, पाइसिस, स्कॉर्पियो काफ़ी मुझे स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। एंड राइट now आपके ये जो भी पर्सन है वो अपनी लाइफ में किसी भी चीज़ को अच्छे से जो है ना वो फील नहीं कर पा रहे, ना ही किसी की चीज़ की इनको खुशी हो रही है। अगर लाइफ में इनकी कहने को there is a lot of blessings जो इस पर्सन की लाइफ में है, लेकिन किसी भी ब्लेसिंग से ये इंसान ना सेटिस्फाइड नहीं हो रहे, क्योंकि आपको याद कर रहे हैं। यहाँ पे कैंसर, पाइसिस, स्कॉर्पियो की एनर्जी बैक टू बैक आ रही है। We have high priestess. Yes, इनको आपसे एक बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली कनेक्शन महसूस हो रहा है, because इनको फील हो रहा है कि आप लोग बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस हो चुके हो, आपने इनको अपनी फीलिंग्स बताना छोड़ दिया है, आप एक ऐसी मिस्ट्री हो चुके हो, एक अनरिजॉल्व अनसॉल्व्ड मिस्ट्री इस पर्सन के लिए कि जिसको ये सॉल्व नहीं कर पा रहे। फील हो रहा है बहुत कुछ, लेकिन इनको समझ नहीं आ रहा कि आपकी साइड से इनको लेकर क्या फीलिंग्स हैं, या आपके मन में क्या चल रहा है, आपके दिल में क्या चल रहा है इनको लेकर, इनको कोई आइडिया नहीं है। तो इनको लग रहा है आप एक इस टाइम टोटली मिस्ट्री हो चुके हो और ये काफ़ी कुछ जानना चाहते हैं आपके बारे में, लेकिन इनको उस चीज़ के बारे में भी काफ़ी अपसेटनेस हो रही है कि ये किस तरह से समझें कि आप क्या चाहते हो इस इनसे, या आप आगे रिलेशनशिप चाहते हो या नहीं चाहते। Because उनको लग रहा है आप इमोशनली काफ़ी इंटेलिजेंट हो चुके हो, आप काफ़ी ज़्यादा समझदार हो चुके हो, पहले आप नहीं इतने समझदार थे जितने अब आप हो चुके हो। यस, क्योंकि पहले आप एक्सप्रेसिव थे, हर कुछ जो भी आपके दिल में होता था आप सब बोल देते थे, अब आपने बोलना छोड़ दिया इस पर्सन की वजह से, क्योंकि आपने इन्होंने आपके emotions को कभी भी समझा नहीं है। आपने जब भी इनको अपने डीप फीलिंग्स, emotions बताए हैं, एक्सप्रेस किए हैं, इस इंसान ने सीरियस नहीं लिया और उसी फील की वजह से इनको लग रहा है कि आप लोग ने बताना इनको सब कुछ छोड़ दिया और इनको उस चीज़ का काफ़ी दुख और अफसोस हो रहा है।
यस, और मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं ये इंसान आपके emotions फील तो कर रहे हैं, लेकिन इनको लग रहा है आप बोल नहीं कुछ रहे, तो वो चीज़ इनको काफ़ी ट्रिगर भी कर रही है। Yes, we have queen of wands. काफ़ी अट्रैक्शन हो रही है, काफ़ी पैशन हो रहा है इनको आप लोगों की तरफ, एंड रियली वांट कि आप इनको माफ़ कर दो, लेकिन इनको फील हो रहा है कि शायद हो सकता है आप इनको माफ़ ना कर पाओ, जितना इन्होंने आपकी नाकदरी की है, जितना इन्होंने आपको अनवर्दी फील करवाया है। इनको फील यही हो रहा है कि आप शायद इनको माफ़ नहीं करोगे, बट ये कोशिश करना चाहते हैं कि आपके सामने आएँ और आपसे माफ़ी मांगें, बिकॉज इनको फील हो रहा है आप पहले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, पहले से ज़्यादा चार्मिंग, अट्रैक्टेड, कूल हो चुके हो, पहले से ज़्यादा पावरफुल, स्ट्रॉन्ग हो चुके हो आप लोग अपनी लाइफ में। सो, शायद हो सकता है आप इनके emotions को आप वैल्यू ना दो जो जैसे इन्होंने आपकी नहीं दी। We have king of cups, they really love you guys. ये पर्सन आपको डेफिनेटली अपने emotions एक्सप्रेस करना चाहते हैं। बैक टू बैक यहाँ पे बहुत ज़्यादा कैंसर, पाइसिस, स्कॉर्पियो की एनर्जी है, एरिस, लियो, सेगिटेरियस की एनर्जी भी है, but with the king of cups ये इंसान इस टाइम आपके emotions को लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो रहे हैं और ख़ुद भी ये काफ़ी सीरियस हैं आपको लेकर। काफ़ी मेच्योरिटी मुझे दिख रही है इस पर्सन के एक्ट में, इस पर्सन के बिहेवियर में। जितने ये पास्ट में नॉन सीरियस थे, जितने ज़्यादा ये पर्सन पास्ट में इमेच्योर थे, अब मुझे लग रहा है काफ़ी सीरियसनेस और काफ़ी मेच्योरिटी इनके emotions में आ चुकी है और ये आपको अपने emotions जो रियल हैं वो शेयर करना चाहते हैं। और इस टाइम आपके emotions को लेकर खुद भी ये पर्सन काफ़ी सपोर्टिव दिख रहे हैं मुझे। Yes, so they really wanna express their love to you. ये आपको बताना चाह रहे हैं क्योंकि इनके emotions काफ़ी स्ट्रॉन्ग और काफ़ी हाई हो रहे हैं विद अ मून। सो अपने emotions आप आपको बताना चाह रहे हैं क्योंकि उनसे खुद भी इतने जो ओवरफ्लो कर रहे हैं ना इनके फीलिंग्स और emotions, वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे ये person. Yes, we have eight of wands. ये इंसान आपसे बात करना चाहते हैं क्योंकि काफ़ी अट्रैक्शन है आपसे बात करने की भी और काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट भी है आपसे बात करने की। सो आई थिंक बहुत जल्दी ये इंसान आपको मैसेज सेंड करेगा क्योंकि इस टाइम ये इंसान मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि किसी तरह से आपसे इनकी बातचीत हो जाए। कुछ लोग हो सकता है कोई ना कोई मोमेंट लेने के बारे में इस टाइम डेफिनेटली प्लान कर रहे हैं क्योंकि इनको लग रहा है कि इनको आपसे डेफिनेटली माफ़ी मांगनी चाहिए, but at the same time इनको ये भी लगता है शायद आप माफ़ ना करो क्योंकि आप काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो चुके हो अपने emotions को लेकर, आप इस टाइम काफ़ी सीरियस हो चुके हो। यस, सो ये आपसे बात करना चाहते हैं guys with the eight of wands. और मुझे लग रहा है आप भी मैनिफेस्ट कर रहे हो and this person is also manifesting कि आपके साथ बातचीत हो, आपसे कम्युनिकेशन हो। या तो आपको बहुत जल्दी इस पर्सन की तरफ से कोई ईमेल, कोई गुड न्यूज़ मिलेगी। मुझे लग रहा है आपको गुड न्यूज़ मिलने वाली है इस पर्सन की साइड से, कम्युनिकेशन आपको रिसीव होगी। या तो ये इंसान आपको मैसेज करेंगे या फिर कोई आपको कॉल वगैरह की तो मुझे अभी एनर्जी नहीं दिख रही। हाँ, मैसेज की दिख रही है, या फिर ये इंसान कोई गुड न्यूज़ मिलेगी आपको, ईमेल कर सकते हैं, किसी तरह से कोई मेल आ सकती है आपको। यस, यहाँ पर कुछ लोग जो हैं अगर आपका डिस्टेंस है लॉन्ग डिस्टेंस, तो फिर आपकी तरफ को ट्रैवल भी किया जा सकता है इस पर्सन की साइड से। यस, क्योंकि एट ऑफ वॉन्ड्स ट्रैवल की बात भी करता है, तो आई थिंक ये पर्सन ट्रैवल करके आपकी तरफ आएगा।
क्योंकि बात करना चाहते हैं। अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, पैशन है, एक बात करने की एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा है और वो चाह रहे हैं जल्दी से आपसे बात हो जाए इनकी, क्योंकि एट द सेम टाइम ये इंसान काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को लेकर ना इंटरेस्टेड इस तरह हो रहे हैं कि ये आपसे सुनना चाहते हैं कि आप क्या इनके लिए फ़ील करते हो। आप काफ़ी टाइम से हो सकता है शायद ये आपकी फीलिंग सुनना चाहते हैं, लेकिन आपने शायद बताया नहीं है। वो भी चीज़ इस पर्सन को काफ़ी फ्रस्ट्रेट कर रही है। यस, नंबर एट भी इंपॉर्टेंट दिख रहा है, एट वन एट भी कुछ लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। Twenty four, twenty eight, twenty nine कुछ लोगों की एज या डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। मुझे यहाँ पे थर्टी प्लस की एनर्जी भी आ रही है, bottom of the deck four of wands की है। सो Reconciliation के बहुत ज़्यादा चांसेस मुझे दिख रहे हैं, बिकॉज ये इंसान जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा बर्डन हो चुके हैं अपने इन emotions को ले लेके, थक चुका है ये पर्सन। अब इस इंसान से ज़्यादा वेट कैरी नहीं हो रहा अपने emotions का, क्योंकि ये जितने अपने emotions को कंट्रोल कर रहे हैं उतना ज़्यादा इनको स्ट्रेस होता जा रहा है, उतना बर्डन आता जा रहा है। तो ये इस बर्डन से जो है ना वो रिलीज़ करना चाहते हैं खुद को और आपके साथ Reconciliation करके अपनी लाइफ में सेलिब्रेशन लेकर आना चाहते हैं। और मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस ये भी दिख रहे हैं कि ये इंसान आपको नेक्स्ट मीटिंग में जो नेक्स्ट मोमेंट है उसमें आपको कमिटमेंट देने वाले हैं और आपको मैसेज ये भी रिसीव हो सकता है कि ये इंसान आपको बहुत प्यार करते हैं और फाइनली आपके साथ जो है सीरियस कमिटमेंट में जाना चाहते हैं। मैरिज भी हो सकती है, इंगेजमेंट भी हो सकती है, बट ये इंसान जो भी है आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। यहाँ पे ये एक चीज़ जो है मुझे काफ़ी क्लियर दिख रही है। नंबर फोर, डबल फोर नंबर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है। Number ten and one also important, Aries Leo Sagittarius की energy and Cancer Pisces Scorpio, ये दो एलिमेंट आज की रीडिंग में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सो आपसे जैसे रिलेट हो आपने वैसे लेना है, लेकिन मुझे Reconciliation के चांसेस यहाँ बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं, क्योंकि इंसान को पछतावा हो रहा है, रिग्रेट है और इस रिग्रेट से वो बाहर आना चाहते हैं, क्योंकि उनको लग रहा है उनकी लाइफ काफ़ी बोर हो चुकी है। जितने इमोशनल वो हो रहे हैं उतना ज़्यादा उनको लग रहा है कि इमोशनली कोई उनको अंडरस्टैंड करने वाला उनके पास नहीं है, इसीलिए वो आपकी तरफ आना चाहते हैं। बट उनको लगता है आप काफ़ी ज़्यादा पहले से लाइक सेंसिबल हो चुके हो, आप काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट हो चुके हो और आपको पता है कि अब आपने किस तरह से किस चीज़ को लेकर चलना है और स्पेशली इस पर्सन को किस तरह से डील करना है आपको समझ आ चुकी है। सो, मुझे लग रहा है फाइनली ये बहुत जल्द आपसे बात करने वाले हैं। सो, आप जो हो पॉजिटिव रहो, ठीक है, और अपने ऊपर फोकस करते रहो। या so this is your reading, I hope this will resonates with you. मुझे कमेंट सेक्शन में फीडबैक जरूर दीजिएगा। I will see you tomorrow, bye.